एलो एबरिवन आज हम बात करेंगे XL2 6 की इससे पहले मेरा सीरी चलते आ रहा है 12345 आज टॉपिक है 3 की 6 की और इसमें आज हम बात करेंगे डाटा वैलिडेशन की तो चलिए कोश्चन की दरफ चलते हैं और देखते हैं क्या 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 साब से डिल करेंगे डाटा वैलिडेशन का कॉश्चन है तो हम क्योश्चन की दरफ आएं और मेरा पहला जो कॉश्चन है वह कहता है कि create the below mention database by following the instruction तो number one question है question के लिए database बनाना है हमको और इस database को बनाने के बाद यह कुछ instruction दिया गया है उसको follow करना है तो सबसे पहले चलते हैं एक नया seat add करेंगे और उसमें ले चलते हैं इस फाइल को add की seat 1 एक्सल टूल 6 का जो मेरा फाइल है इसको copy करते हैं यहां से copy ctrl c और seat 1 में जाके हम इसको paste कर लेते हैं यहां पर ctrl b अब इसको हम बनाएंगे यहां पर यहां पर बना लेते हैं सबसे पहले डालना है employee code next में डालना है name और next में department depth और इस परकार से हम लिख चुके हैं सबको और उसको adjust करना होगा हम adjust करा देते हैं employee code यहां select कर लेंगे करने के बाद हों में मेरे पास यहां हां format का एक option है format और फिट कॉलम विट्स तो आप देखेंगे कि कॉलम का विट्स जो है और फिट हो चुका है अब हम क्या करेंगे कि इसमें से सो कराते हैं सबको सो कराने के बाद इसको डिलीट कर लेते हैं जो में पास यहां data दिखता है select करके clear में जाएंगे यहां से clear all करेंगे तो यहां से खतम हो जाएगा मेरे यह data है अब यहां पर हम select करेंगे पूरा कंट्रोल सिप्ट स्पेस से भी select होता है कि इसको all border देते हैं all border और थोड़ा सा size increase कराते हैं इसमें आपको दिखाए दे कि डिपार्टमेंट है में पास यह पोस्ट है पर है अब है असकोफ बेसिक है कि कितना उसको मिलता है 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 ka heading को रंग इन काते हैं जो अच्छा लगेगा है और उसको bold प्लस रंग इन का डेते हैं हिए है अब हम अपने कोश्टन की दरुप चलेंगे और कोश्टन से जानेंगे कि क्या काता या कुस्टन और उसका क्या situation होगा क्या deal काना होगा तो सबसे पहला question जो है मेरा सबसे पहला point वो बोलता है कि employee code does not allow any duplicate value जो employee code है वो allow ना करे duplicate value जैसे question का कहने का मतलब यह है कि हमारे पास जितने भी worker है उन सब का एक unique code होना चाहिए जिससे उसकी पैजान होगे कि नाम तो सेम हो सकता है code अलग-अलग होना चाहिए उसका तो code अलग-अलग करने के लिए हम क्या करेंगे कि इस area को condition दे देंगे जिससे कि मेरा इस area में कोई duplicate value सपोर्ट ना करें अभिया भी आपको दिख रहा होगा कि सारे अलग-अलग unique data है कोई भी एक तुसरा से matching नहीं है तो इतना area को हम select कर लेंगे पहले select करने के बाद आप चलेंगे data में data में आपको दिखाई देगा data validation data validation में यहां पर आएंगे allow में तो सबसे नीचे का जो option आपको दिखता है उसका नाम है custom, custom में आएंगे data validation में custom लेके यहां से हम custom लिए और यहां formula put करना होगा हमको equal का sign देंगे formula लगाएंगे count count if logic देंगे कि अगर range जो है मेरा वो a2 से लेकर देखना होगा कहां तक है a8 तक a8 तक जो हो वो रुका रहे fix हो जाए और इसमें a2 से काम जो करे इसको column fix काना होगा हमको column के साथ तो यह और इस condition में हम बोलते हैं कि मेरा जो criteria पूछता है कि इसमें range क्या है count if का logic यह होता है कि range क्या है और उसका criteria क्या है तो range हम बोले कि इतना range है comma के साथ criteria दिये कि a2 मेरा criteria है इसके base पे और यहां पर एक logic की यह है कि equal के sign के साथ one डाल लेंगे जिससे होगा मेरा यह कि कोई भी जो data put किया जाएगा वो एक ही बार put लेगा उसके बाद आपको काम नहीं करेगा यहां से ok button press करेंगे करने के बाद यह जो आपको data दिखाई दे रहा है इसमें इसमें आप कहीं भी एक दूसा से matching नहीं करा सकते हैं जैसे यहां पर हम आए और यहां पर लिखते हैं ऊपर वाला मैचिंग करा के देखते हैं कि यह 123 इंट्रम आते हैं तो एक message flash करता है यह message देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि this value does not match the data validation restriction defined for this cell जो define गया गया है data validation में उस value को यह match नहीं कराता है तो आपको cancel करना होगा और यह यह जो message flash करता है इस message flash को भी हम बदल सकते हैं और अपने अनुसार डाल सकते हैं तो अपने अनुसार डालने के लिए इसको select करना होगा आपको फिर से मेनू में शलते हैं और मेनू में data validation है मेरा यहां पर यहां पर आने के बाद आप क्या करेंगे कि जो इसमें आप message डालेंगे टाइटल में डालेंगे कि employee code employee code और error message जो flash कर रहा था उसमें आप लिखेंगे और यहां से ओके करेंगे अब यहां पर आते हैं अब यहां पर आते हैं और यहां पर आगर हम डालते हैं इस जीरो जीरो नाइन इंटर्मार करें तो एक नया message आया है message का हम जो है वह heading बदले हैं employee code डाल दिये थे और जो input message है वह भी अलग डाले है doesn't allow duplicate cancel कर देते हैं तो यह मेरा पहला point था दूसरा point देखते हैं question क्या कहता है दूसरा point के लिए दूसरे question में चलेंगा question number second जो point कहता है वो कहता है कि employee name does not allow more than 20 character मतलब यह कि employee का जो name column है उसमें her sale में उसका एक validation हो जिसमें हम 20 character से ज्यादा ना लिख सके जैसे आप form home fill करते है online या कुछ होता है जिसमें हमको mobile number अगर 10 character ही डालना है अच्छेगा तो validation लगा दिया कि इससे ज्यादा आप नहीं लगा सकते हैं तो ऐसे ही हम अपने name column में यह validation लगा सकते हैं कि 20 character से ज्यादा उसमें allow ना करें 20 character ही लिख सके तो question में आते हैं question में आने के बाद फिल से हम क्या करेंगे कि select करेंगे name वाले को name वाले को select करके फिल से हम data menu में चलेंगे data menu में जाके data validation में आएंगे data validation में आके यहां पर setting में इसको करेंगे इसमें text से belong है तो text length लेंगे यहां पर formula जो लेना होगा आपको वो यह कि यहां text length लेने के बाद यहां पर जो है वो text length हम लेंगे कि less than और equal maximum डालेंगे 20 बोलेंगे कि 20 character या उससे कम less than या equal to 20 character या उससे कम ही लिखा जा सकता है उससे ज्यादा ने और इसमें भी आप मैसेज लगाना चाहते हैं तो alert में जाके इरा title डाल सकते हैं कि इंप्लॉई नेम इंप्लॉई नेम और इरा मैसेज डालेंगे doesn't क्योंड अलाव बोर दैंट 20 character character यहां से ओके करेंगे अब हम आते हैं यहां पर अपना चेक करके देखते हैं जैसे सुमित जो है पांच और सर्मा भी पांच यहां नहीं 10 करेक्टर है इसमें अगर हम 20 करेक्टर लिखते हैं एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा च्रॉदर कामरा सोले सतरह ठारह निस बीस इंट्रम आते हैं तो एक्सेप्ट कर गया बीस किये थी एफ्टी माते हैं तो इडिट मोड में जाएगा और एक और लगाते हैं 21 इंट्रम आते हैं तो मैसेज जो हम हेडिंग डाले हैं I'm not you know जो डाजा है अब नेक्स्ट की तब शलते हैं और देखते हैं कि क्या तो मेरा नेक्स्ट पॉइंट जो है वो को एक सर्टम मोर तिसरा नमर पॉइंट और तिसरा नमर पॉइंट बोलता है कि डिपार्टमेंट नेम्ट मॉस्ट भी select from a drop-down list MKT account and finance जो department name है उसमें drop-down list हो उसमें manually कोई type न कर सके जो हम database बना के दें employee को काम करने के लिए उसमें ही काम करें वो अपने मन से न करें मतलब drop-down list आप कोई form भालते हैं तो उसमें city select करने के लिए देगा तो आप उन ही city को ले सकते हैं जो वो allow करता है वो form allow करता है उसमें एक list होगा कि आपका जो city है वो city अगर उसमें आता है तो आप ले सकते हैं बादा नहीं ले सकते हैं तो ऐसा ही हम department लेंगे और तीन ही department को drop-down list में बना देंगे तो कोई भी seat पर काम करेंगा तो उसको इन तीनों में से ही लेना पड़ेगा एक्स्टा वो department एड्नेंग कर सकता है तो डिपार्टमेंट लेने के लिए आपको क्या करना होगा कि यहां से हम चलते हैं इसको आप क्या कर सकते हैं सेलेक्ट करेंगे या डिलीट कर देंगे वहाँ सेलेक्ट करके हम इसलिए रखे हुए हैं क्योंकि डिलीट करेंगे तो फिरशे हम को लिखना पड़ेगा स्थरेक्ट करके रखते लृता ताडा वालीडेutरेषन में गया और यहां से परसे हम सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद एलाव में यहां पर एलाव में आपको लेना होगा लिस्ट लिस्ट में आपको डालना पड़ेगा कि आप डिपार्टमेंट क्या क्या लेना चाहते हैं तो मेरे पास तीन डिपार्टमेंट है, एक है M, K, T, कॉमा देंगे, दुसरा डिपार्टमेंट मेरे पास है, एकाउंट A, C, C, T और तीसरा जो है, फिर कॉमा देखे, फिनान्स, तो यह तीन डिपार्टमेंट लिए और यहां से आप OK कर देंगे, Error Message आप डाल सकते हैं, Error Message डालने के लिए फिर वहीं जाएंगे, Error Alert में, और यहां पर Heading जो होगा, वो Department हो जाएगा, Department, मैसेज डालेंगे, Select, From, A, Drop Down, Button, मतलब यहीं कि ड्रॉप डॉप डॉप बटन से ही सेलेक्ट करना है, आपको अज़र नहीं लेना है कैसी, अब आते हैं हम अपने Department को देखते हैं, तो यहां पर Already Select है, कि हम जो लिया हुए, MKT का, यहां देको तीन Department है, जिसमें अकाउंट है, यह लिया हुगा है, यह तीन Department है, इसमें से हम कुछ ले सकते हैं, अधर हम कुछ डालने की कोसिस करते हैं, जैसे R, N, D, Research & Development के लिए, की कोसिस की और इंटर मारेंगे, तो मैसेज आएगा Department के लिए, कि Select from a drop down button, यह बोलता है कि आपको लिखना नहीं है, आपको Select करना है, drop down button से valid है, तो यह यह चीज़ था इसमें, नेक्स्ट कोश्चन की तरब चलते हैं, और देखते हैं कि कोश्चन का, तो मेरा अगला कोश्चन है, वो इसमें आके देखेंगे, अगला कोश्चन जो है, यह है, कि Post field only accept text, पोस्ट का जो field है, उसमें केबल हम text ही लिख सके, number ना put हो, ना कोई symbol लिखा जाए, तो उसके लिए हम क्या लाव करते हैं, वो भी valid करना पड़ेगा, कि वहाँ पे text ही accept करें, number ना, तो आते हैं, फिर से हम यहाँ पे, अपने post वाले को Select करेंगे, पोस्ट को Select करने के बाद, पूरा, फिर से हम data validation में जाएंगे, data menu में ही है, data validation, setting में आएंगे, setting में आने के बाद, setting में आने के बाद, यहाँ से आप लेंगे इसके लिए भी custom, और formula डालना पड़ेगा, इसके लिए, formula जो होगा, वो equal का sign होगा, और डिखेंगे each text, text, bracket like on करेंगे, और यहाँ पर आपको देना होगा, कि department जो है, वो कौन से column में है, तो उस column का नाम देना होगा, तो हम देख लेके का कौन से column में है, department मेरा, तो d में है, यह आपको दिखाए देना होगा, को डिकॉलम बोष्ट का ये फोस्ट वाले कर रहें तो पोष्ट मीरा जुँले में है तो यह से डी डालैंगे और इसको लाक करेंगे कॉलम को कि कि की डी कॉलम में कहीं भी टेक्स्ट के अलाभा कुछ और एक्संप्त नंने करें BAKET लगाएंगे इरर मैसेज इसके लिए भी टाइप का देते हैं यहाँ पर हेडिंग जो हो जाएगा वो पोस्ट हो जाएगा मेरा और इसमें हो जाएगा only accept text only accept text अब इसमें कुछ number पुट करके देखते हैं तो मैसेज आएगा पोस्ट only accept text तो कैंसल कर सकते हैं तो यह मेरा यह पॉइंट साथ next point देखते हैं अगला point देखने के लिए question में चलते हैं देखते हैं अगला question बोलता है कि basic salary only accept the value between 5000 to 40000 मतलब यह कि 5 जा से लेकर 40 जा तक ही basic salary accept करें उसके बाद बोलता है कि also so display a message that basic is between 5000 to 40000 from cell number E2 से E2 तक तो message तो हम flash करके दिखाएंगी और always flash करने के लिए हम इरर message दिखा रहते हैं आपको always के लिए हम यहां जाएंगे और basic वाले को select करेंगे और इसमें यह डालना है कि minimum 5000 हो सैड़ी maximum 40,000 इन दोनों के बीच में एक्सेप्ट करें इससे कम अलना ज्यादा इतना area select करेंगे validation में जाएंगे data validation में और data validation में जाने के data validation में आने के बाद setting में जाएंगे any value के जगा whole number लेंगे whole number में आके आप यहां पे between रखेंगे minimum हम 5000 चाहते हैं लेना और maximum चाहते हैं 40,000 के उसके बाद हम यहां से error message इसके लिए दे देते हैं पहले तो इसके लिए हम दे देते हैं error message कि error में हम क्या चाहते हैं इससे तो heading जो है मेरा वो basic है और error message हम बोल देंगे कि value between 5000 to 40,000 इसके बाद हम input जो message है जो always वहां पे show करेगा उसके लिए हम यहां डालेंगे heading title कुछ बेसिक से लिए डाल देते हैं और input message में डालते हैं और यहां पर लगा देते हैं basic salary between 5,000 to 40,000 तो आप देखेंगे कि एक तो आपको यह भी दिखाई दे रहा होगा कि हर सेल पे जाने से आपको एक message मिलता है basic salary का कि between इतना ही लेना है और दूसरा यह कर सकते हैं कि अगर इसमें हम कम डालने की कोसिस करते हैं 5000 से कम जैसे 45 लेते हैं तो इंटर्ज लेते हैं तो message आता है basic जो हम error message यह थे value इतना से इतना ही लेना है और एक input भी message भी देता है बार बार तो input message भी आप ले सकते हैं और error message भी ले सकते हैं तो question मेरा बोला आता है कि केबल validation प्लस input message देने के लिए तो next question की तब चलते हैं next question मेरा है two six में आते हैं और इसे आ लेते हैं question number two बोला है question number two अब point खतम होगा उसका question number two में बोलता है कि insert a field after basic as a DA and calculate as 40% of basic तो 40% basic का DA निकालना है simply और यह एक column insert होना चाहिए basic के बाद तो basic के बाद एक column insert कराते हैं 40% DA निकालते हैं तो shift one में आते हैं basic पे मेरा है click और यहां से home time में आते हैं यहां से insert में और एक column insert कराते हैं sorry after यहां पर insert एक column और इस column में लिखेंगे DA DA और यहां पर हमको निकालना कितना है तो 40% निकालना है 40% निकालना है तो equal का सायन देंगे इसको into करेंगे 40% से करेंगे तो कुछ वैलिडेशन इसमें भी काम कर रहा है इसका वैलिडेशन हटा देते हैं यहां से क्लियर करेंगे तो इतना से वैलिडेशन करता हो गया है इसको लिए कि इसका 40% आजाएगा और यहां से हम क्या करेंगे कि ड्रैक कर देंगे सब तो वह आपको कॉलम में दिखाई देने लगेगा नेक्स्ट क्रेशन उसी क्रेशन नमबर टू में ही कुछ बोला था क्रेशन नमबर टू में यह बोला था कि कि नाव को कापी नाव कापी डिट डाटा बेस इन शीट टू व यह रिक्या इस दिखाई देगा वेल्वा ना कि उसका कोई फरमेट इग्व ना कोई डवेल्यशन ना कुछ नहीं दिखाई देना चाहिए उसके लिए सीट बन में जाएंगा और यहां से सेलेक्ट करेंगे पूरा पूरा टेवल और यहां से कॉपी करेंगे कंट्रोल सी या आपको यहां मेनू में दिखता है कॉपी एक सीट एड करेंगे सीट तू और इसमें आके पेश्ट करेंगे पेश्ट करने के लिए पेश्ट के डॉप डाउन बटन में क्लिक करेंगे और सबसे नीचे लिखा यहां से कुछ option है all मतलब सब चीज पेश्ट होगा पूरा आप कहेंगे कि हमको केवल फार्मूला पेश्ट काना है वैल्यू काना है तो हम केवल वैल्यू काना है तो आप देखेंगे कि विदाउट फार्मेटिंग आपका केवल वैल्यू आ गया है आप मतलब यह कीश में कहीं पर डाटा वैलीडेशन का कोई यूज नहीं है आप केवल इस वैल्यू को यूज कर सकते हैं जैसे चाहें वैसे तो यह ऐसे हो गया कट शुआ किकॉर्षाइन की तरो देखते हैं किरी आते हैं किक धर हम्हेंग करें गया है 10 Sang प्रूरों प्प्राइब दिन तरहीं तो कैए हुआ है second phrase सब्सक्थ्रक्राइब सब्सक्राइब करें पर्लिकी को तूर्ब सब्सक्राइबु में है न। हम ये केोने CTRL-C और एक Seat Add करते हैं Seat 2 पे क्लिए करके Seat 3 आएगा उसके बगर में और यहां पे आके Generate कर लेते हैं Seat को अलब paste कर लेते हैं तो उसे Seat यहां दिखने लगे हैं और यहां बनाते हैं बनाने के लिए क्या किया है कि एक Heading को छोड़के दूसरे में लिखा है Sales Man दूसरे में लिखा है Zone तुसरे में लिखा है Sales paste गार से हम Data पुरा बना लेते हैं यहां पे हम बना लिए हैं इसको Arrange कर लेते हैं जो Heading लिखा है उसको Merge & Center कर जाए है जाए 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 कर देए Margin Center करने के बाद हम Table में Convert कर जाएते हैं इसको All Border में जाए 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 तो इसको भी आप सजा सकते हैं नेक्स्ट हम क्या कहते हैं कि यह जो हम डाटा उदा से कॉपी लाये थे इसको क्लियर करना के लिए होम में क्लियर और यहां से क्लियर राल करें है तो क्या पर जाएगा यह बन चुका है आप कोश्चन की तरब चलते हैं कोश्चन क्या करता है उसको देखते हैं कोश्चन बोलता है कि फॉल नंबर आपीएड यूर्ल यूर्टि कि अब्सक्राइब पनाना है यहां पर गया है कि फर्स गॉर्टर है और सेगंड क्वाटर है एक साल में चार कौर्टर होता है में पस तो उन चारो को मिलाएंगे तो क्या होगा कि एक YEAR मनेगा और हाप YEAR को दो कौर्टर मिलाएंगे तो हाप YEAR मनेगा तो इन दूनों का जो जो है मतलब इसका reporting और इसका पंदिया को सेलेक्ट करना होगा पहले फर्स्ट कौर्टर वाले को कॉपी करेंगे और इसमें आके आपको पेस्ट करेंगे और इसमें आने के बाद इस बार पेस्ट में आएंगे सबस्केंगे और इसको यहां पर अपको दिखेगा कि दोनों का रिपोट एड़ हो चुका है मतलब यह कि अगर यहां वेरिफिकेशन करते हैं इक Alber का साइन देते हैं इसको इसको लेते हैं तो तो आज इतना ही था कोशन में कोशन असाल कतम हो चुगा है अमेर बस कोई कोशन यह तो आज के कोशन में इतना ही था तो आज हम एक्सल टूर 6 में सीखे कि डाटा वेलीजेशन के बारे में कि कैसे यूनिक डाटा को लगाए जा सके कि यूनिक ही एकसेप्ट करें कैसे टेक्स्ट को लगाए जाए कि केवल टेक्स्ट ही एकसेप्ट करें किसी कॉलम में कैसे लिमिट लगा दिया जाए कि इतना से इतना ही value accept करें कैसे text के लिए limit लगा दिया जाए कि इतना ही text काम करें तो यह data validation का कुछ rule था जिसमें drop down list बनाना सीखें उसके साथ साथ कुछ paste special का एक दो option दियान सीखें तो आज के class में इतना ही, thank you